आप सबी का एक बार फिर से जेन क्लासेज द्वारा संचालित निशुन कोचिंग क्लास में स्वागत हैं। आज हम भारती संभीदान का अध्यान करेंगे। देखिए संभीदान क्या होता है। संभीदान वह दस्तावेज जिसमें किसी देश के आधार बुद कानूनों का संग्रह होता है। दस्तावेज का मतलब किताब, यानि संभीदान की किताब होती है जिसमें किसी देश के आधार बुद कानूनों का संग्रह होता है। यानि आधार बुद बाते लिखी होते हैं। जैसे ग्यावस्तापिका का स्वरूख कैसा होगा। संसत के कितने सदन होगे। प्रधान मंत्री का निर्वाचन कैसे होगा। रास्टपति को पब्लिक चुनेंगी या कोई और चुनेंगा। एमेले पद के लिए क्या योगेता ही होगी। वोट कौन-कौन दे सकता है। नागरिकों के मौलिक अधिकार क्या होगे। नागरिकों के मौलिक अधिकार क्या होगे। नागरिकों के करतव क्या होगे। यह सब चीज़े उसमें लिखी होती है। इसमें बड़ी बात ही है कि आधार बुद कानून लिखे होते हैं। सभी कानून नहीं। जैसे मानलो किसी विशे की बात करते हैं अपन एस परश्चिता कानुम तो भारती सम्विदान के अनुछे सत्रे वहां पर क्या लिखा है एस परश्चिता या चुवा चूद दंड़नी अफराद है वहां लिखा है वहां एक लाएंगी लिखी होँ लेकिन आपको मालूम होग से संबन दित्तों देश में 200 पानुम बने हैं कि वहां तो लिखती है कि एस परश्चिता दंड़नी अफराद है अब मानलो किसी के साथ चुवा चूद हुई अब वह चला गया पुरी स्थाने में तो अब उस थानेदार कारवे केसे करेगा पूर नियम तो पड़ेगा तो इससे कई शवा चुद चूद के अंदर करत खोंसी घती快ór आपकैंती सम्मेलित की चुवा चूद फुई दाने के कितने हैं किया फेक दोने आपकों्य कंपकर गर्यां और उसकी कौन करेगा तो उसको सजा देने के क्या प्रावदान होंगे कितने साल की सजा दी जाएगी जावानत के क्या प्रावदान होंगे जिस वेक्ति के साथ चुवा चुट ही उसको मुआज़ा देंगे कि नहीं देंगे मुआज़ा कों देगा सरकार देगी कि वह चुवा चुट करने वड़ा कारोबी देगा इन सब कानुनों का उल्लेक सम्विदार में कहीं नहीं तुथानेदार कारवे के से करेगा तो इसके लिए क्या करता है कि संसत में अलग से अधिनियम बनाया हुआ है नागरिक संक्षन अधिनियम 1955 एक तो यह है और एक है सब्सक्राइब निवारण अधिनियम 1989 इन दोनों अधिनियम में ऐस परश्चिता से संबंदित विस्तृत कानुन लिखे में सारे नियम्स सारी नियम प्रकेरें केसे उसको औरेस्ट करेंगे जाच केसे होगी क्या तरीकश होता ङृए क्या। संभीदान में बातों को 200 चीज़ों 200 नियमों को प्रिक्रियाओं को लिखना संभव नहीं होता इसलिए वहां तो क्या उटा कि सब्सक्राइब कानून है कि इसको क्या करते हैं कि इसमें लिखान है अनुचे 16 में क्या लिखा है कि सामाजिक और सेट्स्रीट स्रूप से पिछडे वर्पों के लिए सरकार सरकारी नोख्रियों में आरक्षन का प्राधान करेगी मन्दब भी सी के लिए तो वहां तो यह लाइन लिख दी बाकी जो कानून है यह तो आधारबूद कानून हो गया बाकी अन्य कानून पर तो बनाने पड़े ना जिसे किन-किन जाती को मानेंगे ओवी सी में अच्छा कितने परसेंट आरक्षन दिया जाएगा एज में भी उसके एज लिमिट में भी छूड़ देंगे ने देंगे यह सब सब्मडित की उनको आरक्षन दिया दीया जाना वशारीपंगा यह। उस किताब को ही सम्विदान कहते हैं और भारती सम्विदान जो है यह भारत में जो किताब आई है आधारभुत कानौनों की उसकी साइज लगवग 270 पेज समझे आप अब यहां अपने को जब सम्विदान को इतना महत दिया जा रहा है तो अपने को जान लेना चाहिए कि क्यो क्यों दिया जा रहा है इसको इतनी इंपोर्टेंस क्यों दी जाती सम्विदान को क्यों बढ़ा जाता सभी एक जांस के सेलेबस में सम्विदान है तो इसका अगर आपको महत बजागना है तो आज के भारत की तुलना आजादी से पूरु के बारत से करनी पड़ेगी अना इसके लिए जिसे अभी कोरुना महामारी चल रही है आज वाले भारत में आज की डारिक में इससे एक महामारी चली थी 1870 में प्लेग मा मारी और स्थान था पुना राज्यता महरास्ट वहाँ प्लेग भहिन का रूप से फेला लाकों लोग मारी गए थे प्लेग से तो उस समय सासन था आजादी से पहले की बात है अंग्रेज होगा तो अंग्रेज होने क्या पुलिस ही अपनाई लोगों के प्रती कि उनको पता लगया है कि अमूख गर में प्लेग का पेसेंट है तो पुलिस जाती है उसको उठा लाते अंदर से चाहिए गरवाले रोखने का प्रियास करें लेकिन नहीं मानते थे ना पीछे ट्रोली में उसको पसी में गांड के जंगलों में छोड़ कर आ जाते थे अच्छा वहां क्यों छोड़ गया जंगल में ऐसा नहीं कि जंगल में और वहां उनका इलाज हो रहा है वहां बगवान परोसे के मरें तो ठीक जिनना रहे तो ठीक उनका उप्दिशी यह र प्लेक से तो क्या पता मरता पार नहीं मरता लेकिन उस जंगल और तयंदों ने जबूर उसका कल्यान कर दिया यह तो बात है आज यहदि से पहले की लेकिन आज आज आप देख रहे हैं कोरोना पीडिद आज भी पूना में कोरोना मां मारी लाज स्केल पे पहली हुई है ल लेकिन आज क्या है, पुलिस उसको लेके तो आए कि घर से बाग, लेकिन उसको जंगल में नहीं लेके जाएंगे, उसको कहा लेके जाएंगे होस्पिटिल में इलाज के लिए, सरकार पुरा प्रियास करें कि उसको बचाने का, अब यही सरकार आज है, यही सरकार पहले थी, अब बताइए, यह जो सरकार की व्यवार में परिवर्टन आया है, एक तो उस सरकार के व्यवार के साथ है, आज की सरकार के कैसा व्यवार है, यह किसकी देन है, शायद आप नहीं जानते, यह देन इस सम्विधान की है, क्योंकि उस वक्त कोई सम्विधान नहीं था, कोई म संभीदान है आज मुलीक अदिकार है नागरिकों को मुलीक अदिकार मिलेवें हैं और उसमें बतेक ब्राण और ६्रत्र दे's स्वतंतरतागा अधिकार होगा और सरकार की जिम्मेदारी होगी वह लोगं के सब tread yourself स्टार करें इसको इसे प्राकरदिक मौत से मरें नहीं करें कि लेकिन किसी हो जाता है तो संकार्त मुड़ी करने वाले का उसके घिलाब कारवै करेंगि यह जैसे मालदी जीफ बीमारी से घृस्थत हो गया तो सरकार या इसके इलाज करने का पूरा प्रयास करे तो आज सरकार ये जो चाहे केंद्र सरकार हो या राज्चे सरकार हो आज कोरोना मरीजों के प्रती जो सानुबुदी आपको दिख रही है सरकार की प्रती जो सहीओ कर रही है गौवर्मेंट या इलाज कर रही है सरकार के डाक्टर या गिसा करमी जो इलाज कर रहे हैं वो किस अनुछे 21 की पूरी पालना करनी है यानि लोगों के जीने के अधिकार का हनद नहीं होना चीए यह जिम्मेदारी आपकी है और नहीं करोगे नहीं करोगे तो सुप्रिम कोर्ट बेटा करकर कारवई करने के लिए आपको मालूम है अभी दस 12 दिन पहले की बात सुप्रिम कोट ने भारस सरकार के दिया ता है कि आपने चलो मरीचों के लिए तो पुरा प्रियास नहीं चलुरा लेकिन एक जिकल मिजु झाय है है उनके जीवन की रख्षा करने के लिए पुक्ता प्रबंद नहीं किया है उनके स्वास्ति सुरुक्षा की दिशा में आपकी स्व्यवस्ताइं सही नहीं है कई चिक्सा करमी डॉक्टर नर्स का पॉंटर वो खुदी ग्रसित हो रहे हैं कारण किया है कि आपने उनको सुरु स्वास्ति प्रमद स्वास्ति सुरुक्षा का पुपता प्रमद नहीं कर पा रही है इसको सुप्रीम कोट को और उसले निर्देश दिया तो भी आपको मालूम होगा बात कि स्वास्ति मंत्री हाथ वाथ उन्हों ने एक लाख पीपी किट का ओडर दे दिया उसी दिन शाम को के अमें तुरंत उपलत कराई जाए डियों से बनवाई होने तो यह किसकी देन है डाक्टरों के मामले में सरकार को जो विवस्ता करने कि यह जो भारती सम्विदान इसका मतलब क्या है बारती सम्विदान के बारे में आपसे पूच लें कि भारती सम्विदान का मतलब क्या है तो आप क्या बताएंगे कि भारती सम्विदान का मतलब है उद्देश्ची का प्लस अनुछेद प्लस अनुसूचेर प्लस संभिदान के घटक यह चारों ही भारती संभिदान ही यह चारों को संभिदान के पर जानते हैं उद्देशिका में बारती संभिदान के उद्देशियों का वणनने रहा हैं कि यह सम्विदान क्यों बनाया गया त Confederacy's Vatok ने कि हमने क्यों सम्विदान बनाया कि सुन्रेक हम बनाए कि वहालत को एक संपून प्रपुत्व संपं लोग समाज्वादि पंत मिर्फेक्ष कन राजी बनाना को सामाजिक आर्थिक राजनेतिक न्याई उपलत कराना चाहते हैं हम लोगों को कि अवसर की और प्रतिस्ता की समता प्रदान कराना चाहते हैं उनको समता प्रदान कराना चाहते हैं हम लोगों में बंदुता की भावना बढ़ाना चाहते हैं इन कारणों से इस कारण हमने सम्विदान का निर्मान किया है इस उद्देशिका में निखा है तो उद्देशिका की सम्विदान का पार्ट है ऐसा नहीं है हाला कि उद्देशिका में से लेकर एके अवारती संभीदान में 305 वानुशी यह देखुल जब भारती संभीदान का जल्म हुआ मूल संभीदान जब आब जानने जी कि मूल संभीदान का मतलब क्या होता है वाट वाट यू मीम बाइदा वर्ड ओर इसनल Constitution या मूल सम्विदान का मद्दब होता है 26 नवंबर 1989 को जब भारत का सम्विदान पहली बार स्विकार किया गया था तो उस दिन सम्विदान में जो कुछ भी लिखावा है उस दिन जो उसका रूप था उसमें जो चीजे लिखी वी थी जो स्वरूप उसका था उसको गते हैं मूल सम्विदान उसके बाद उसमें कापी फेर बदल हो गया तो आप से कोई पूझ ले कि मूल सम्विदान में क्या रास्तिक बास्तिक बारते सम्मिदान की लिखा था आग पिनस म्वाय की और कि अभी उश्री को सब्भालो 3045 अनुचे लिखे हुए है, इसका मतलब यह है कि बारत्य संविदान में 3045 कानुन लिखे हुए है और यहां संविदान निर्माथ आँ ने क्या किया कि जो नियम संख्या लिखते हैं हम उसकी जिचए उन्होंने लिख दिया अनुचै अगर जैसे में यह कहूं कि भारती संविदान का अनुचे 370 तो मैं यह भी कह सकता हूं कि भारती संविदान की नियम संख्या 370 कि शह कामिने अनुच्य 370 को या नीयम में संख्या 370 को वोड़ों का खार यह ज़्य और समीदान निर्माथ था कि वाले कि थोड़ा है सब दिशितेवाद कि दिए करब Science क नय लिखक क्या लिख दिया अज़े। अगर आप बोले अनुच्य 4240, इसका मतलब नियम संक्या 40, आप बोलें कि अनुच्येत 1 से लेकर 302 इसका मतलब ये भी बहुत से कि करम संक्या ये नियम संक्या 1 से लेकर 303 refers अगो है अब अनुच्येत कि आगे बात करेंगे आपन भाग, ये भाग क्या चीज होते भाग का मत्दब यह होता है अनुचे अभी अनुसूची यह जो देख रहे हैं आपके शुडूल्स और नीचे परिसिस्ट है तो एक मिनट के लिए इसको बता देता हूं मैं अनुसूचियां बारा है कुल अभी तो लेकिन मूल सम्विदार में आठ थी चार बाद में अनुसूची एक में तो उनसूची एक को उठाके देख लो उसमें लिखा है कितने राज्ये या इसे कि भारत में कितनी बास आई होगी संभीदार में अनुचे में लिख दिया फिर उसको उठागे आठ थी तपराद में लिखा है और जिससे सबत का आयत प्रावधान तो को इसमें अनुसूची तीन में लिखा है तो अब यहां पर क्या होता है अनुसूचißt में क्या है सलिस्ट बनी ये कि कि इतने राज्य उन राज्यों की सूचियं यह बनी है कि देख लो अब जैसे यह दोबारा यृनुसूची को विश्थर तूप से समजाएंगा आपको इ अभी हम कहते हैं कि बागते संविधान में 22 बाग है कि एक अक्टम से हाद रखना आपको यह बाइस यह बारते संविधान कितने बांग है बाइस बाग नमर एक से लेकर और बाइस तक बाइस बाइस बाड ढहिए मूर्स संविदान में भी बाइस-30 आज भी बाइस है बहुस्य में भाइस ही रह और का अब क्या है भाग किसे करते हैं बहा का मतलब होता है एक प्रकार के अनुचियों का समhv नीरें नियम होते हैं उनको समखार के उन-सबी को एक बाद मे डाला गया है जैसे इसे मालो यह नागरिक्ता है तो नागरिक्ता से संब्धित जो अनुछयद लिखे हैं वह पांच नमबर से लेकर 11 नमबर तक लिखे हुए भारती संविधान में यानि कुल 7 अनुछयद है इस नागरिक्ता से संब्धित ठीक है ना यानुछयद 5, 7, 8, 9, 10, 11 यह साथ यह ना नागरिक्ता से संब्धित है इनमें नागरिक्ता के संब्धित कानुन या नियम लिखे हैं तो इन सभी को क्या कहेंगे यह एक ही प्रकार के अनुछयद हो गयन है कौन सा प्रकार यह नागरिक्ता का प्रकार तो इनका अलग से भाग बना दिया गया एक अलग से बॉक्स ब बाग नमबर 3 में क्या है कुल कितने अनुचयद आपसे पूछ ले तो बाग नमबर 3 में 12 से लेकत 35 तक अनुचयद है और कुल कितने होगी संक्या में 24 अनुचयद हो गए और यह सबी अनुचयद मोलभूत अधिकार या मोलिक अधिकार हो इन को करा है तो इनको इनको अलग से वाग बना दिया गया तो यह बाग नमबर 3 मोलभूत अधिकार हो से संब्दित अनुचयद हो को रिप्रेजेंटेटीव कब रिप्रेजंटेटिव है यानि ये किसका प्रतिनित कर रहा है भाल नमबर तीन मूल अधिकारों से संब्धित अनुच्यदों का जिनकी संख्या 24 राजी के निति निल्देशक तत्व है यह निति निल्देशक तत्व का उलेक अनुच्यद चट्थी से लेकर चट्थी से बनाने चीए जिसे लोगों को जादा से ज्यादा फायदा हो जिसे क्या लिखा निल्देशक तत्था में कि सरकार आई कि ऐसमान तो कम करने का प्रियास करेगी। यह निती-दर्दिसक्त्त्रों में लिखा है। सरकार सामाजिक निया कि सथाप न यह कोई उची-जी का नहीं हो नहीं रहा झाय है इसे करते सामाजिक निया है। और या सरकार बीमारी के समय लोगों की सेवा कर रेगी, जैसा के भी कर ली है, वो इस नेती-निर्दशिक तत्वों के अनुपे के तदि इन्धी के तरहे हैं. तो ये मितीनरते निर्ड्य टत्व है तो जोगे चातिसे काउन कि ahead किसमें है कि इस भागच्यार थो एकप्रकार की काउनों हो गये सारे यह अनोचेत सभी चातिसे काउनि एक ही प्रकार हो गए उन सा प्रकार हे वो राज्य मध निर्ड्य सिक्त Wiисir क agreements अलगक से नम्बर से अभित लातित गया इस तो नमबर धीप चाह। इससे हैं पुरिद की तो यह Shi ए सब kेंद्र सरकार से संबंदेUST का रास्थपती के सब्स कानून जी सब्सक्राइब क्षाओं के सब्सक्राइब क livres besar सब्सक्राइब पर इए तो इनको अलग से क्या वाज बना दिया गया इसे राज्यों के संबन में राज्यों में मुक्यमंत्री के से बनाए जाएगा बनाए जाएंगे उनके पावर्स होंगे उनका ट्रांस्विक्तर सिस्टम होगा इसमें तो यह बातें राज्यों के समझ में किसमें दिखी हुई है अनुचेद 152 से लेकर 237 में तो इन 86 अनुचेदों का समू एक प्रकार का हो गया नहीं एक प्रकार के हुए सारे प्रकार बाग बना दिया गया यानि मैं क्या करना चाहरा हूं कि बाग क्या है एक प्रकार के अनुचेदों का समू अब वो अनुचेद की संक्या देखो आप चलो मेरे साथ इधर यहां तो सो आ रहे हैं अनुचेद यह सभी एक ही टाइक अनुचेद है लेकिन तो इसके लिए वीच उसमें संभितान संसो दन से समंदिक कानुनों का उल्लेक है अनुचेदों का उलेक है लेकिन दुरपाट यह से क्या है कि दिमार्ण अनुचेद के लिए बंदा दिया गया ऐसा नहीं ऐने कि अलब पाग बटाने के लिए कम से कम 10-20 तो उने चीए नंचेद ऐसा तो वो जो अलग भाग उसके लिए बनाए जाता है कि वो अलग ही टाइप का अनुछेद हो उसमें यहां हो गया न संसोदन से समधित के विले कि अनुछेद है पूरे ही सम्मिदान में तीन सो पिचाड में नहीं तो फिर उसके लिए एक तो है अनुछेद हो लेकिन अलग से अब आप से बूज़ने के कई कोई अनुछेद में दिखावाए इस संसोदन टाइप का अपने आप का यह कि और एक ही है इसा पूरे सम्मिदान में इसके लिए अलग से भाग भाग बनाया दिया तो कुछ अनुछेद ऐसे हैं जिनमें एक ही अनुछेद है और कुछ वाग इसे हैं जिनमें 100 अनुछेद है जैसे यह भाग है इसमें पांच नंबर में और यह छे नंबर में छीएंसी है अब आप से भूझ लेगी बारतिय सम्मिदान का सबसे बड़ा भाग बाग संक्याद 5 और उसमें कितने अनुछेद हैं 100 और कौन से अनुछेद संक्या देकर 15 सबसे बड़ा अब आपको यह जानना है यहां बाग समझ में आ गया अब आपको यह जानना है कि यह जुम्हें बता रहा हूं ना आपको अभी 22 बाग की तस्विर देखर हो आप यह सब कानून देखर हो आप क्या आज ऑगा यह जो स्वरूप यह तो 26 नॉमबर 1949 का है कि मैंने चुश्व यहां लिख रखा है यह आज वाला समयधान नहीं है यह 1949 वाला समयधान है आज संविदान में कुछ चेंज हो गए उनकी क्या प्रकिरिया रही उनको यहां सेट के से किया गया उनको समझने के लिए पैदे आपको यह समझना आवस्चिक प्राव कि उस समय क्या स्थितिती संविदान की उसको समझ गए अब आज क्या स्थितिती है उसको समझेंगे देखिए पहले आप यह जान दीजिए कि पिछले 70 सालों के दुवारा कौन-कौन से अनुचियत बारती संविदान से अटाए गई देखो बारती संविदान के एक अनुचियत है 368 उसके तहर संविदान में संसोधन किया जा सकता है संसद करती है अधिकान समावलों में कुछ मावलों में संसद पलस आदे राजियों के विदान मंडलों की स्विकृतियाव से कोती है तो इसमें देखिए संसोधन के तहट अब तक वारत में एक सूचार के लगवग संसोधन की जा चुके अब आपने जानिये यहां कि संसोधन का मतलब किया है संसोधन का मतलब तो जैसे पहले कोई अबूछयत लिखा है उसको एकदम से मिटा देना एक तो यह संसोधन है एक संसोधन का मतलब यह होता है कि पहले कोई बात लिखी हुई और उसको थोड़ा साथ चेंज कर दिया जिसे 61 संविधान संसोधन में क्या चेंज किया गया कि नागरिक को यानि मतादिकार की जो आई हुए वह 21 से गटाकर क्या कर दिगे 18 यह चेंज किया गया संविधान में उनसे संसोधन 61 में कहता है तो वह भी संसोधन कहलाता है एक होता है संसोधन कि उसमें कोई नहीं जीत चोड़ देना नया अनुछेद चोड़ देना जिसे मौली करते में जोड़े गए यह सभी संसोधन कहलाते हैं तो अब वारते संविधान में पिछले 70 सालों में जो संसोधन है उन संसोधनों ने इसके जो यह वह जिए जो ओरिजिनल सुरू पर इसका इसको का भी चेंज कर दिया अब क्या क्या चेंज जो आप जो आप यहां समझेंगे सबसे पहले आप यह जान लीजिए कि इससे संसोधन कितने प्रकार के हुए जिन से किसी अनुचेत को या बाग को बिल्कुल यह अटा दिया गया तो आप चलेंगे यह जो बाग से शाद को अनीस aux चले में यह राज्यों से संब्वन दृता ऊसर चंफिस घृत ईसको क्या व्याग्या हटा दिया गयां जो इस दोडिक्त आपको इसको क्या लिगों आज की का श्रag निर्सिद का मतलब होता है हुमिटेड मिटाया हुआ इसको कहते है निर्सिद का लेकिन समविदान ये वाज निर्सिद लिखाओ है हुमिटेड काते है इसको इंगलिस में और ये 238 है कि यहां जो कुछ भी लिखा था मूर्ण सभीदान में 26 नॉम्बर उनीस सो उन्चास को उसको साथ में संभीदान संसोदन इस वक्ति यह बॉक्स बिल्कुर खाली पड़ा भाग यह अनुचेद भी खाली है भाग भी खाली है एक क्या किया इन्होंने कि उनीस सो चपन में कि साथ में संसोदन के तयाद एक यह जो आप 243 देख रहे हो इसको भी अठा दिया राज्य सासन को अना 283 यहां क्या लिख दिया निर्सित लिख दिया यह 243 याणि 243 भी खाली हो गया यह दिखा दियो गया दो भाग है बिल्कुल खाली हो गये भारती समिदान के एक तो गढ़ना यह हुई, मतलब मिटाने वाली, अब क्या हुआ कि बारते सम्विदान में कुछ आर्टिकल या कुछ अंचे जोड़े गए, उनकी क्या प्रकिरिया रही, तो देखो, आप चलो, इन्दरा गांदी ने मौलिक करतोयों को जोड़ा था भारती संविदान में, और संसोधन कोई सा था, बयानिस्वा संविदान संसोधन, इन्दरा गांदी को यह लगा, उसमें क्या आकर, अस्ती का दस्यक एक साथ आभारत में, जब जनसंक्या तेजगती से बढ़ रही थी, उन्दरा भी लागू करना पड़ा था, तो उन्होंने सुझा गे जनसंक्या को रोगने में सरकार रखे भी कुछ नहीं कर सकती, नागरिकों को अभी सयोग लेना पड़ेगा, तो नाग के फरज क्या होंगे, जिसे मोली के अधिकार में क्या लिखाया है? की सरकार की जिम्मेदारी होगी, यह अधिकार लोगों को मिले, यहां सरकार को पावंद किया जा रहा है, नागरिकों को पावंद नहीं कर रहे है, नागरिकों को सुविदा दे जी जाएplementmber, निति इंडर देश यानि गोवर्मेंट पूइधे नागरिकों को पामंद नहीं किया गया कि उनके भी कुछ खर्ज बनते हैं देश के लिए या देश की सरकार के लिए तो इंद्रा गांदी ने किया चुनों नागरिकों को बाबंद करते हैं तो उन्होंने 1976 में मुलिक करते भी जोड़े वह किन के लिए थे नागरिकों के लिए ग्यारा दस मौलिक करते हुए थे बाद में एक और जोड़ा गया था तो उन्होंने जो मौलिक करते हुए जोड़े अब अपने को यहां यह समझना आके उसको किस जिट करेंगे यहां मौलिक करतेवों को कहां सेट करेंगे आप मौलिक करतेवों को सेट करने के लिए साथ अब 22 वाग है अच्छे इसमें नियम क्या है कि कभी भी यह भाग का जो हंतीम नंबर है वो 22 से आगे एक रोस नहीं करेगा 22 को नहीं कुदेगा यानि 23 नंबर नहीं हो सकता किसी भी भाग आपका 23 नमबर नहीं होगा 22 ए तो हो सकता है एक इस नमबर कभी नहीं आएगा इसी प्रकार एक नियम क्या है कि यह जो आप 304 नमबर देख रहे हो इंगसोत चल्व मैं इसको यह इसके आगे लूच्चेदोम की संह्क्या लिखे हुएं तो इसको मीटा देता हूं आप समझें गयâte यह बाल किसे नागरी तक यह समें पांश हि inside च्रहाण के इस है साथ इसे टोटल संह्क्या लिखे दिहा कि है कि देखो एक नियम क्या है कि जिसे कोई नए आनुचे जोड़ना सभीदान में जोड़ना पड़ी सकता है सब्तर साल पहले लग सितिती देश की आज सितिती अलग अपरिस्तिया मदली नहीं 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 अफराद हो गया और कई बाते होई देश संबन भी हो गया कई त तो उन्होंने क्या किया पिर नए कानून बना कि आप जोड़ सकते हो नए अनुचे जोड़ना सकते हो समिदान में लेकिन 305 अगा जो लास्ट नंबर है इसको क्रोस नहीं करोगी यानि 396 नहीं आएगा कहीं पी अनुचयत कितने जोड़ दो आप जी 500 और जोड़ दो लेक लेकिन वो नहीं आएगा क्या में 396 नहीं आएगा 397 नहीं आएगा 399 नहीं आएगा ऐसा अनुचे अपने इसमें नियम बना हुआ यह परिपाटि के सम्विदान में स्वक्षोदन करने की तो अब कैसे करें साथ इसा में हिंद्रा गार्दी ने क्या किया मोली करते वे जो तो उनको फिट का करें है कि वो यह जितने भी भाग बने हैं इन बागों में किसमेट आले अच्छा मैंने आपको क्या कहा कि प्रतिक भाग की उसे सही है कि उसमें जो अनुच्छेद वो सभी एक ही केटेगरी को ने चीह है एक केटेगरी के हैं ना कि जैसे तो यह अनुच्छेद हैं जिनका संबध नागरिक्ता से रूखffen दूसरा निशेद ने होतों तरो फिर मोल ही आप चलें के संसोदन से सब्सक्राइब करें किसी के जोड़ें तो पिर सरकार ने देखा कि यह जितने भी केटेगरी के भाग बने रहे हैं उन केटेगरी में किसी पर अपना धर्म नहीं तो होगी मौलिक अदिगार में लिखान है प्रानों देइक स्वत्मत्रता से बंचित नहीं करोगे तो सरकार को पावंद किया जा रहा है बिना बताए किसी विक्ति को गिर्वतार नहीं करोगे उसको गिर्वतारी का करण देना होगा आपने अगर किसी को गिर्वतार कर लिया तो सञे सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो सरकार से क्या का गया कि आप ये इस तरह को बेदवाव है भारती समाज में इसको दूर करेंगे तो यह नितीन दिर्जसिक्त ततों में लिखावा यहां भी करते में किसका हो गया गवर्मेंट का हो गया नहीं तो अब फिर इसकी सबसी उप्युक्त सब यह लगा कि दो सबसे ऑपकित पर ये लगा तो तो अब आप देखेंगे की क्या कि अपे उन्होंने क्या की ये किसके था यह प्रक्रेंज़ सरकार के करतेँ हैं तो रजिकें किया तो इसको क्या अलुचेद कौन सा दिया गया यहां तो लिखिए मुल करता भी यह मूल करता भी मूल करता भी और उसकी अलुचेद संग्या कौन सी देंगे देखो एक्यावन है यह अब देंसकता वह देंसकतें नीज सकते तो बावन में दूसरे सी जाए उसमें कैसे बढ़ा देंगे यानि जिस कुर्सी पर पहले आदमी बेटा हुआ मां दूसरे को जाके कैसे बिटा देंगे या तो कुर्सी खाली हो खाली तो रही नहीं तो बेटेयों पर कैसे बिटा होगे तो इसके लिए क्या किया जा रहा है यह जो 51 है ना इसके बाद एक अंचे दो जोड़ा गया 51 और इसमें एक दम जो ध्यान रखना हो यह है कैपिटल लिखा जाएगा स्माल नहीं कि अग hurricanes जो औario Secondly-shי spreadsheet यानि या जो एक शियर ना इसमरिवन बात में जोड़ा गया है ऑगर स्माल वहता है टेर्मीदान के जुड़ा हो सकता है क्योंकि स्माल निरमाता हुशे किया में और असाल स्माल लेटर का सबाद लेडर का उपयोग हम किसने किया जो सम्विदान निरमाता थे उन्होंने किया जिस स्वाव तांतर अधिकार के बारे में यह ए दी का उपयोग किअ उन्हीं एक एक होता है जो मुल्स संभिदार में इस्तिमाल हुआ है जिसे एक ही तो निटर का कई मुल्स संभिदार में इस्तिमाल नहीं है तो वो जोड़ेंगे कैसे तो उनके लिए क्या कर दिया कि आप जिस अनुछेद में जोड़ो होना अनुछेद के साथ यह जोड़ा गया अनुछेद में तो और भाग की नंबर पूंज से जोड़ी गई चार ए चार के भी कहते हैं इसको इंदी में तो फोर ए और फिप्टीवन ए यानि मोल करते हुए कब भागत हो गया चार ए और उसका अनुच्छेद हो गया इक्यावन ए समझ गया कि हिए इस संग्यान को तो चेड़ना है यह जादा जादा इसके ऑषय नहीं कर देते हैं कि यह चैनुच्छेद है कि हमें यह करते हैं और पामूर ए उसके में लेक्र भाहिए कौरतीड़ नाम करते हैं का नाम से संब्धत है कि नाम क्या अपन से प्यत्रूंन का नां कुनग लिका तो में क्या कि लास्ट में इसके नाम का संब्द इस करते वे से दूर दूर भी जुड़ता नहीं है इसलिए यहां तो फिट कर नहीं सकते और जगे लिए आप देख लो कहीं फिट होता नहीं है यह तो फिटी सिर्फ यह होता तो इसको यहां चोड़ा गया यह अपनी कुल बाग सिंख्या एप्रभावित रह कि बार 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 जिस चार-फांज बार उन्होंने अभी द्रस्ट को संब्धित किया इस कोरोन मामारी के मामले में तो एक स्टेटमेंट का उप्यों कर रहे हैं वो बार बार कौन सा कि मैं आप सबी का आउवान करता हों कि आपके इर्दगिर्द आपके आसपास यह कोई जरूरत मंद वेक्ती है तो आप उसकी सेवा करें अब आप डों के साथ इसमें कौन से बड़ी बात हो गई ले लिया होगा स्टेटमेंट मोधी जी ने बोल दिया होगा कि दिमाग में लेकि उन्हों ने किया किया मौधी जी इस बात को अच्छी तरह से समझते हैं कि भारत में अगर इस कोरोना मामारी से संगर्स करना है लड़ाई लड़नी है तो लोगों को भी साथ लड़ना पड़ेगा आखिए सरकार कुछ नहीं कर सकती है यह लड़ाई इतनी बढ़ी है इतनी करते हैं अंगों करते हैं लिए यह दोनुवाले तो अपने इनको निए आज अपने करना यह रभण करते पढ़ते चांप उस पर चोते पिन्दू पर आये एबी सीडी में एप इंडी में कहाएगे गड़ी वाला वहां क्या लिखा है अब आप देखेंगे इस क्लास के बाद उस चार गया मुलिक करते हुए कि बिंदु संक्यात गया यह लिखा वाया कि ये प्रतेग भारती नागरी का करते भी होगा कि वह आववान किये जाने पर राष्ट की सेवा करें बस ये बात उनको भावे यहां और उन्होंने बिना समय गाए इसको उठा लिया वहां से और बार-बार इस स्टेट वेल्ट को बोल रहे हैं जबकि भारती लोग नहीं ज सर्वदार नेशन वें काल्ड पॉन टूट हो अच्छा आवान किये जाने पर अब ऊवान कारेगा सरकार को करना आववान तो यहां आववान करने वाली सरकार कोने मोधी जी आववान कर रहे है बहरती पपलिक से कि आपको अपने आस-पास के जुरतमंद लोगों की सेवा करनी है लेकिन अपने समझगे इसका भी कितना बड़ा मेहत्वर अपने को वैसे जान तक हो सगी इसकी पालवा करनी जाए अपने अपना और देच का इत्वी सिमय नियत है अब इसमें आगे चलेंगे था चार ए जोड़ दिया आपने नीचे चलेंगे साब इसमें जैसे चार ए जुड़गे आपके जुड़ने वालों में और कौन सा आएगा कि मैंने क्या काँच 248 जोड़ा है 213 अब चले अपन उनी सोब रहान पर आई यह जो बाग नो खाली पड़ा आने यह तो बाग नो में क्या हुआ इस खाली बॉक्स को बढ़ा गया यहां पर और यहां क्या बर्रें यहां बर्रें पंचाईतें बारती संभीधान का संभीधान संसोधन अधिनियम संभीधान संसोधन तैतर वाथ 1912 में किया गया था मालूमा आपको तो उसमें क्या हुआ जो बारत में पंचाईती राज़ संस्ता हैं ग्राम पंचाईते 25 समेंती जीला परिश्थ इनको संभीधानिक दर्जा दिया गया अब तक संभीधान में कहीं कोई अधापता ही दित इनका मनमर्जी चवरीती राज्य सरकारों की पहली बार भारती संविदान में इनको स्थान दिया गया और इसके लिए बार संविदान में संसोधन किया गया और उस संसोधन के तैद संविदान में अब संविदान में जब किसी को स्थान देते हैं तो उसको बिठाएंगे ना संभिधान में तो कहने करना है कि आपको बाग नंबर नो में नो करना है तो बांने महले बिढ़ हो पंचाय तो को अनुचयत चूंकि यह ते उसमें ने एक अनुचयत था खाली ताही है एक पंचायत तो यह यह अनुचेत क्या किया गया इनोंने 243 से लेकर 243 ओब यह ओए जीरो नहीं है एबी से डी एजी है जी एज़ी के लमनो लगबग यह है 16 अनुचेत 16 अनुचेत हैं कि आप गिनेंगे तो तो 16 अनुचेत इससे संब्धित है पंचायतों से संब्धित जो 1912 में जोड़े गए तो यहां फिट कर दिया इस बार नंबर 9 में क्योंकि खाली पड़ीती न काड़ी अब आप को कि यहां जिस बाग में जोड़ रहे हैं वहां केटिगरी से कोई संब्धित वेसे खाली पड सब्सक्राइब करते हैं अब यहां पंचायतों से संब्धित आप पूरे संब्धितान पर निगाह डालें पाईसी वागों में कहीं पूर उलेग नहीं है ना तो इसलिए इसको पिर यह किया गया खाली जिए जो इसको नौनमबर में बिठा दो तो वेसे खाली जी तो साथ नमबर भी थी साथ के विजाए इन्होंने नो नमबर में बिठाई इसको बिठाया और नो नमबर यह 16 चोड़े गए और उस भाग का नाम क्या रखा गया पंचायती ने अब इसी के बाद आपको द्यान होग उस्सी साल निसी सो बर्लाडमन इसके कुछ दिनों बाद ही संसोदर और किया गया बहुति संविदान में गतानी तो बाद में क्या वागे सम्मेदान की दर्जा दिया गया सम्मेदान की दर्जा दिया गया तो अब यह को इसको समिरान में कहा स्वासासिन से संबंदीत है अच्छा चूपी यह तो खाली तो नहीं गाड़ी यह तो बरी वी तो इसा करते हैं विस गाड़े के साथ ही इसके पास इसके जगे बना देते हैं यह कुरसी वह लगा दो कौन सी लगाएंगे साथ उसकुसी का नाम कर दो नो ए भाग नो ए जोड़ा गया नगरपाली काएं अना और यहां लिखा नगरपाली काएं लिखकर आगे देखिए 243 ओ तक तो हो गए ना उससे पी आएगा उससे नेक्स्ट कॉंस आएगा पी 243 पी से 243 जेड जी देखो इसमें क्या है पी क्यू आरल मैंनों पी क्यू आरा एस्टी यूवी डवी एक्सवाई जेड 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 के बाद फिर वापस एबी सीडी एफजी तो यह कुल अनुछेद के ने अठारा अ कितने अनुछेद हो गए यहां कितने अनुछेद हो रही है 18 आठारा अंचे जोड़े गए कितने अंचे नहीं अठारा सारे के सारे 243 पीसे लेकर 243 जेड़ जी तक है नहीं दो सो तैयाली से आगे तो बड़े लिए सकते हैं है चम्मारी सपर तो दूसरा आप बैठा वहां कुरसी पर वह से लगाणी पड़ी जो इसकी इसकी इसके इसे मिलती जुरती है वह इसकी विरादरी की थीक है तो नगरपाली का उपांने यहां जोड़ दिया इसके बाद चलेंगे एक बाद अब क्या हुआ साब कि आपको जो भाग दस दिख रहा नहीं है यहां पर एकटना और हुई 1979 में यह क्या एस्टिक शेत्र है भाग दस में किसका उलेक है इसमें यह अब चुमाली सिंगल अनुचित है और इसमें लेक है यह जो अनुचित जनजातिक शेत्र है जिसे पूर्वोत्र में जले जाए त्रिपुरा मढ़ी पर में घाले अनुचा परदेश नागाले जल जाती है रहती है उनके संबंद में कुछ अलग कानूद बने हैं सासंग त्र अनुसूचित जनजातिक शेत यह नाम था अनुचित का तो पर पास की वेगे कि इससे संबंदित कोई भाग है तो पता लगा डूंटे ढूंटे आये तो असाब यह बाग नंबर 10 है वो अनुचित जनजातिक शेतर से अचह सें मिल रहा है कि सें़ ड़ाए चलो इस बाग म उसका अलग है वो दूसरे स्टेट है और ये उनका संबन्द है मनिपूर त्रिपूरा नागलेंड इन से और जिवब नहीं अनुच्छे जोड़ रहे हैं 245 ये जोड़ा गया इसका संब्ध असंब से था यानि उसकी केटेगरी तो वह यह अनुच्छी जन जाती शेत्र जैस जो खो़र भाए दे जोडः तो अलग्भाग नहीं जोड़ा तो अलग बनायाा क्यों बनाया या मोल नहीं से और छुटेल मुल धांज के मूड़ जोड़न पर लेकtime सब्जेक्ट से मैंच नहीं करता है इसीतर यां नगरपाली कया है कि हूबू इस पंचाइटों से महच नहीं करती पूरी तरह से नहीं मिरती आप उसको चिपका नहीं सकते उसके पर लेकिन उसमें तो क्या आगये एस्टिक शेत्र इसमें लिखाया वे सगावा इसका भी यह तो एकदम से मेंच कर गया तो पूरा का पूरा मेंच करने कारा अलग से भाग नहीं बनाया गया इसके बाद चलेंगे कि 1978 में तीन सो आप चलेंगे पार्ट सुंकिया तीन सो एंड ठीक है देखो इसमें थोड़ा यहां उपड़े है दो सो चॉंसर से तीन सो अना क्या वा भाग सिंग्या बारा में फाइन से समद्री नियम लिखिये और दो सो अब 1978 में क्या वाक है इंद्रा गांधी ने उन्होंने मौराची देशा ने संसोदल करके जो संपतिक अधिकार था ने भारत में उसको मौलिक अधिकार था पहले अनुछे दिकतीस में उसको समाप्त कर दिया और उसको बनाया वेदानिक अधिकार बना कि उसको डाल दिय इस बारा नंबर भाग नहीं यहां-चूंकि उसका सुजेंट में भी त्थ तक किसका उस संपतिक अधिकार का पहले संपतिक अधिकर यहां हुआ करता था इस जगह बारह से एक थीस तक यह बारह से पे-30 वाले विस्तार से और आगे पढ़ेंगे सभी को बारे में बात करेंगे अभी तो मैं आपको सिर्फ बना और समझाना चाहाँ कि सम्विदान में यह सब सेटिंग कैसे कर रही अनुचेदों की वागों की तो अभी जाना बात नहीं करेंगे तो 1908 में जब समझान के मौली कदिकार को मौली कदिकार से मठार कानूरी इदिकार बनाया तो यहां जोड़ दिया वर शुद्ध ऑप सब्जेक्ट तो क्या कर रहे हैं आप इस वर कि विद्ट थाना सब्जेट तो इस बाग से संब्धित माना गया हो तो बाग तो यह कोई रख दिया गया क्योंकि चेंज नहीं कर रहे हैं क्योंकि यह कोई ही वह मिल रहा है और चेंज कर रहे हैं सिर्फ यहां एक अलग से 300a जोड़ा गया संब्धिक के मोलिक अधिकार को मोलिक अधिकार से अठाकर उसे वेधानी अधिकार बना रहे हैं और वेधानी को अधिकार बनाकि यह इस 300a में डाल रहे हैं तो यहां के यह संसोकन किया गया तो यह लग से अनुच्छे जोड रहे हैं ऐसे मोलि करते हैं तो यहां भी अलग बाग करते हैं यहां बारा एक करते हैं लेकिन यह निगवाद तो करेंगे क्योंकि तीन सो में कोई और बाद लिखी हुई है कि इसके बाद होगा है आपके एक क्या पर चोदह एक बाद बनाएं गया यह सेवाओं को मतलब जैसे अखिडवारती सेवाओं या राच्यों पढ़िए हैं लोग सेवाइन के बारे में लोग सेवां के बारे इन वह उप्रिए हैं तो इनका उलेक सेवाओं से संब्धित उलेक इन उनुच्य दो में 308 से लेकर 323 टा कर उसका बार दिया वाद चोद ने वाग बाद सब्सक्राइब करके चोड़ा गया लाया गया उसका नंबर था दो अनुच्य थेवर 323 ए और 323 भी अना तो अब यहां क्या समझे आए कि इसको यहां के जोड़ा गया अधी करने का मनदल्ब ट्रिबुनल होता है जो ट्रिबुनल सरकारी सेवकों के लिए होता है उसका उप्योग सरकारी नो समझाल होता है उससे समझे तो कोई नहीं है तो उससे मिलता जुलता है तो उसके बाद दिया गया 323 323 क्योंकि 24 जोड़ नहीं सकते 24 में तो दूसरा बैटा हुआ है तो 323 कुर्सी बिलाएंगी 323 कुर्सी बिलाएंगी इसके बाल यहां भी अलग जोड़ेंगे 14a क्योंकि मैंने क्या कहा आप से अगर यहां सेवाई सब्द होता तो अलग नहीं जोड़ते हैं क्या बाग अल अंदर जो चींद लिखी हुई ना यहां भी यह इन से मिलती जुलती है लोग नोगर साइस से इसको इसके पास ही पिट कर रहे हैं इनको पास बिठा रहे हैं एक चौदह यह एक पंद्रह हैं आप देख रहे हैं निर्वाचन निर्वाचन से संब्दित कामून जोड़ा ग कितने अनुच्यद होगे 324 25 26 27 28 29 और 329 यह होगे ना 24 25 26 27 28 29 और 29 साथ अनुच्यद होगे इसमें पहले चेहते साथ होगे आज की दारी में यहां अंदर भाग इसमें नहीं मना रहे हैं कि जो अनुच्यद आया है उसका सब्जेक्ट यह यह निर्वाचन इसका तो अधिकर उसको अनुच्यद में अलग ने नोच्यद में इस तरह से वाग अब तक बारति समयदान में बने संसों दरपी तक नहीं हुआ तो आप समझ गए ना कि भारते सम्विदान में बाग का सिस्टम क्या है अब नहीं बाग बने ना भी चारे है जिसे एक बाती यह जुड़ा है और एक यह 14 यह जुड़ा है समझे आप तीन बाग जुड़ाए अब कई जिगे आपको बुक्स में या गायड में कहीं मिलेगा क्या लिखावा है कि भारते सम्विदान में दोसो पत्चीस बाग है इसको समझना बहुत ध्यान से बड़े काम कीजी आप लोगों के लिए कि क्या लिखावा बुक्स में बारते सम्विदान में 325 बाग है कि यवद 25 25 केसे मान रहे हैं वह 22 तो यह हो गए एक चार है 23 और एक नो है 24 और एक चोड़ है 25 इसे 25 मान रहे 22 प्लस तीन जो बाद में जोड़े तो कि साब सम्विदान में बाग तो 25 है चलो ठीक है मान लो आप आरेस का इंट्रूव देने वे इंट्रूव बोर्ट वाड़े ने आप से पूछा कि चलो बताईए बारते सम्विदान में कितने अनुच्छेद है आपने उठा के बता दिया कि साब दो सो पच्छीस है वो सोरी पच्छीस है वो पूचे कितने अनुच्छेद है कितने भाग है आपने बताया पच्छीस भाग है तो वह वापस पूछ रहे का आप से कि चलो बताओ बाग नंबर 23 में क्या लिखा है आप उठाए यहां देखो कि कि अच्छा 22 तो यह थे ना पर तीन बाद में जोड़े पहले कुण सा जुड़ा जिए चार यह वाड़ा पूल करते वह जोड़ा पटाक से कहते हुए उसको यह सब जो 23 मोल करते में लिखा है पिर वह वापस कुछ रहेगा आपस अच्छा मोल करते में लिखा है तो फिर आप यह बताए कि भाग चार प्रके लिखाया पिर आप क्या दोगी जवाब नहीं नहीं जिसरीमान चार गॉल करते वह लिखावा यह वह निया तो इसको आता जाता कुछ नहीं यह यह दो एस रट रटाके और मुख्य परिक्शाब्स क्वालिभाल्य कर गया तो एसे अन्क्लियर आदमियों कि यहां सरकार में कोई वेडियो नहीं होती है अभी कोरोना मामाँ इस प्रिया पूछ आपके वहां इस वड़ किसी एरिया में कर्यू लगा है तो सर रामगर्ज में लिगा बड़ी जोबड़ में लगा चांदपुल में लगा है इधर देखता हूं में संदी के आसपास है नही हो इसे क्लियर आदमी हों मुख्यमंद्री वो कहें चाहिए पूछ के बाता हूं इतना इसका फिर नहीं मुख्यमंद्री के पास उसको पूरे 33 ले घिल करने तो यादमी की सरकार में सरकार प्लो जाए कितने आदमी बढ़ जाएंगे तो अगई क्लियर आदमी प्रफिक के साथ यहां यहां करक्यों लगा एक लाइन में जवाब जाए तो लिए आदमी की वहां होती है वही काम करता सरकार में वहीं सब्सक्राइब करते हैं तो यहां क्या होगा चाहिए आपने तो पंद्रा गंटे पड़ाई कर ली पूरे को रट लिया इसको लेकिन सब पर पानी फिर गया क्योंकि आपने अपना कंसेप्ट लियर नहीं किया कंसेप्ट कि लास्ट मेंबर 22 से आगे नहीं जाए इसलिए कुल बाइस ही माने जाएंगे हमें साथ ध्यान रखेंगे इस बात को रट लेना कि बात इस समीदान में अगर पूछ ले कोई कितने बाग तो बाइस बाग अनुचेद कितने हैं 355 अनुचेद अगर आपने गलती से बता दिया किसाब सोड़ा अठारा तो आपने यहां जोड़ दिये पंचाइद राद में 16 यहां जोड़ दिये तो यह तो तीन सो पिक्शान में कहीं आगे चला गया जो चार सो सौट सत्तर पर ज मुझेगा आपसे बताइए 396 में क्या लिखाया है क्या जवाब दो में फिर याद ही नहीं हमारे को देखते हैं हमी तो ऐसे इसी नोलेज की कोई नहीं होती है इसलिए आप एक नम क्लियर रहना में बेसिक से क्यों बढ़ा रहा हूं आपको यह सब कंसेप्ट क्लियर करने क लिए जब तक आपका कंसेप्ट क्लियर नहीं होगा आप चाहिए कितनी मैनत कर लें कितना ही आप कर कि चले जाए रटकी चले जाए आई-एस और आरेस में में इसमें होगा और इंट्रिव बोर्ड होगा वहां वहां सब्सक्राइब क्लियर होता है जो आपको कम याद करो लेकिन जो करो उसमे क्लियर रहो एक दम कैसे पुछे आंसर गुमा फिरा के आप आंसर देने की स्थित में रहोगे अगर क्लियर शुरुवात में तयारी करते समय क्लेरिटी का धान रखोगे तो मैं आपसे यह आगरे करना चाहूंगा एकदम समझ जाना इस बात को तीन सो पिचाण में थे उनिस सो उन्चास में भी आज भी तीन सो पिचाण में यह उस वक्त भी भाट बाइस थे आज भी बाइस ही यह चाहिए कि इतले जुड़ते क्याएंगे लेकिन अपन उसको बा इस तो इनकी चर्चा आगे वाले एपिसोड में करें दी है अच्छा एक एक जावनिशन पॉंटों की उसे अपने को इन भागों की बारे में क्या तैयारी करनी है तो देखो महां क्या पूछा जाता है कि किस बाग का संब्ध किस विशे से तो बैस बाइस बाइस तो सारे अपने को भी याद नहीं करना है इनमें जो इंपोर्टेंट वाग है वो जिसे एक बाग नंबर तीन यह मोस्ट इंपोर्टेंट भाग नंबर नंबर तीन मौली का अधिकार या मूल अधिकारों से संब्धित है और इसमें अनुछेद 12-35 तक का उलेक है इसे प्रकार अनुछेद है और यह भाग चारे में क्या लिखाया है मूल कर्देमें के बारे में एक है भाग पांच इसके सब्से बड़ा भाग है इन 22 ही वागों है सब्से बड़ा कैसी है कि इसमें 22 से लेकर 11-65 अनुछेद इसी में ही है और राज्ये है तो राज्य का मंदब राज्यों के बारे में कानू है मुक्य में अपालन दो यह लिए यह दूसरा सबसे हम बाग और टिंड च्ट्राइन इसमें झेंड को बाट रखेंगक उर यह यह वे चार इंड आग सर्सांर फिर नीचे चलेंगे यह पंचाईते आ गही तो 27 परकालिकर उल्लेग बारतिय जमिदान की क्स बाग में बाग 9 में और अनुचय से है 243 से लेकर 243 ओ तक फिर नीचे चलेगे नगरपालिकाउं का उल्लेग बारतिय समिदान की किस बाग में नो ए और इसमें आएंगे आपके 18 मुझेट और इसमें 16 मुझेट है उपर वाले पंचाहिदे में 16 मुझेट और इसमें 18 मुझेट नीचे चलेंगे यह आपको याद करने की जुर्द नहीं अभी सरा दिए और आएंगे यह की निर्वाचन 324 वारत का निर्वाचन आयोग उसका अलेक है फिर चलेंगे इसमें यह बालेक नंबर 15 निर्वाचन इस प्रावदान जिसे SCST के लिए विदान सभाओं इनमें लोग सभा में जो स्तानों का आरक्सित किया गया है उनकी कानून लिखें में इनमें तो ये भी है लेकिन इतना नहीं है इंपोर्टेंट उससे जड़ा इंपोर्टेंट ये बहाग अठारा है आपात रुबबंद है तो ये एकदम या रखना आपने को बाग नमबर अठारा आपात भुबबंद फिर चलेंगे नीचे है 19 की जड़त नहीं है बीस नमबर भाग संभीदान संसोधन 368 एक अनुचेद है इसमें द्यांर रखेंगे बाग नमबर बीस में एक अनुचेद है 368 इसका संभीदान किस से संभीदान संसोधन संभीदान को संसोधित करने की प्रकीरिया का उल्लेक है फिर बाद इत्की साथ है वेसे तो अभी तक तो इसका पिछले 70 सालों तक तो कोई मैं तो नहीं था लेकिन अभी कि पांच अगेस 2019 को एक एतियास ही कटना हुई भारत के राजनेतिक एतियास में कि अनुचे 370 जिसका संबंद कस्मीर के बारे में विशेश्च प्रावधाम से उसमें बहुत बड़ा परियोर्दन किया गया उसको डिलीट तो नहीं मारा गया संविदान में लेकिन उसमें ब इसका सीर्सक विशिय है वह क्या है एस्ताई यह जितने भी अब बंद आब देख रहे हैं 399 तरस लेकर थींसो बरणना तो यह सभी एस्ताई है यानि सरकार कभी भी इनको यह माने की संसथ कभी भी इनको हटा सकती है डिलेट कर सकती है जैसे भी 370 की कापी पुरावधा में गो डिलेट किया गया अब इसके तो 21 याद रखेंगे बागी यह 22 आपको याद रखने भी जरूत नहीं है अब 6, 5, 4, 4 और 3 यह अनुद 6 तो यह भाग तो बिल्कुल अपने को याद होने चीए एक जाम में पूछा जाता है कि इस बाग का संभन किस से है सबसे बड़ा बाग 5 और दूसरा सबसे बड़ा बाग बाग 6 यह इनके बारे में याद रखना आपको आपने मुझे सुनने के लिए देखने के लिए जो अपना कीमती समय दिया उसके लिए आप सभी को धन्यवाद थैंक्यू वेरी मच